देश भर के लाखों पेंशन भोगियों का हमारे YouTube channel National Jagat में हार्दिक स्वागत है। टेबल जो आप देख रहे हैं, इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी है। आप इसमें देखेंगे तो इसमें आपकी जो रिवाइज्ड पेंशन है ये बताई गई है एक जुलाई 2019 से जो इफेक्टिव होगी। और इसमें आर्मी के जो रैंक हैं, जेसीओ एंड ओआर जो रैंक हैं, जेसीओ एंड अदर रैंक जो हैं, उनको शामिल करते हुए जो नेवी और एयरफोर्स के जो रैंक हैं, समकक्ष रैंक है, उनके लिए नई पेंशन आपकी कितनी होने वाली है इस टेबल में आप ये जान पाएंगे। आपको बताना चाहूँगा, टेबल को आप ध्यान से पूरा समझें ताकि आपको किस, किसी भी तरह का कन्फ्यूज़न है ये ना रहे। अब ये एक बार टेबल समझ लेते हैं। टेबल के अंदर यहाँ पे आप देखेंगे तो सबसे पहला यहाँ पे कॉलम दिया गया है रैंक का। तो ये रैंक दिए गए हैं सिपाही, ऑनरी नाइक, नाइक और टीएस नाइक, हवलदार, सॉरी ऑनरी हवलदार, हवलदार और इनके समकक्ष रैंक जो हैं नेवी और एयरफोर्स के, ये इनके समकक्ष रैंक भी यहाँ पे इनके साथ में ही शामिल किए गए हैं। अलग-अलग यहाँ पे रैंक दिए गए, नायब सूबेदार, सूबेदार और भी आगे रैंक दिए गए हैं। और उसके बाद में यहाँ पे थोड़ा सा ग्रुपिंग जो है उसको आप समझिए। ग्रुपिंग इस तरह से है कि ये जैसे 1973 से पहले वाले थे उनमें जो ग्रुप थे उनमें ए ग्रुप को अलग कर दिया, बी से एच को शामिल कर दिया। सारी रैंक के अंदर यही किया गया है, ए ग्रुप को अलग किया गया है और बी से एच को एक साथ शामिल कर दिया है। ए ग्रुप और बी से एच को एक साथ, यानी दो ग्रुप बना दिए गए हैं 1973 से पहले वालों के। और 1973 के बाद वाले जो हैं पोस्ट 1973 जो हैं उनके लिए भी इस तरह से किया गया, ग्रुप ए और उसके बाद में बी से ई ग्रुप था उस टाइम पे, तो बी से ई को एक साथ में शामिल कर दिया गया है। सारी रैंक के लिए यही प्रोसीजर अपनाया गया है। अब बात करते हैं 10 अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे के बाद में जो Pensioner पेंशन आए हैं उनके टाइम पे ग्रुप एक्स, वाई और जेड तीन तरह के ग्रुप हुआ करते थे। अब यहाँ पे ए के बराबर एक्स को ले लिया गया है और बाकी वाई और जेड को ऊपर वालों के बराबर यहाँ पे वाई और जेड को मान लिया गया है। तो यहाँ पे इस तरह से अपने ग्रुपिंग को आप समझ लीजिए, आप जिस भी ग्रुप में रिटायर आए हैं। उसके बाद में 2006 के बाद वाले जो हैं उनमें दो ही तरह के ग्रुप थे, एक्स और वाई। तो इन्हीं एक्स और वाई के अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऊपर वाले जितने भी ग्रुप हैं इस तरीके से इनका डिवाइडेशन किया गया है। अब बात कर लेते हैं कि आप अपनी पेंशन किस तरह से देखें इस टेबल में। तो इस टेबल में एक क्वालिफाइंग सर्विस दी गई, यहाँ पे ये क्वालिफाइंग सर्विस है, ये नीचे की तरफ दी गई है। क्वालिफाइंग सर्विस है, ये आपकी जितनी सर्विस बनती है उसके बाद में आप अपनी रैंक देखेंगे, कौन सी रैंक है, ग्रुप देखेंगे और आप अपनी बेसिक पेंशन है वह आप सटीक पता आप इसमें कर सकेंगे। चलिए मैं यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेता हूँ ताकि आपको पूरी तरह से समझ में आ जाए, ताकि आपको किसी तरह का कन्फ्यूज़न भी ना रहे। जैसे कि बात कर लेते हैं, कोई 22 साल की सर्विस कर चुके जो हवलदार है उसकी हम देखते हैं तो 22 साल की सर्विस कर चुके हवलदार जो है, ये हवलदार रैंक है, ये 22 साल की क्वालिफाइंग सर्विस है। अब हवलदार में यहाँ पे दो ग्रुप है, एक्स और वाई। तो एक्स ग्रुप में आप आगे बढ़ेंगे और इधर 22 वाले जो क्वालिफाइंग सर्विस है इसमें आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे छब्बीस हज़ार दो सौ साठ रुपये बेसिक पेंशन यहाँ पे आपको मिलती है। तो इस तरीके से आप अपनी बेसिक पेंशन है यहाँ पे चेक कर सकते हैं। जैसे बात कर लेते हैं किसी Pensioner है, चौबीस साल की क्वालिफाइंग सर्विस है और वे नायब सूबेदार की रैंक है उससे वो रिटायर हुए हैं और वाई ग्रुप से हैं, तो यहाँ पे आप वाई ग्रुप में आगे बढ़ेंगे और इस साइड में आप आगे बढ़ेंगे चौबीस साल की क्वालिफाइंग सर्विस में, तो इस रो में आप आगे बढ़ेंगे तो आपको यहाँ पे चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये वाला कॉलम मिलता है। तो इस मतलब आपकी बेसिक पेंशन ये चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये है। तो इस तरीके से आप ये देख सकते हैं। अब आपको सारी रैंक जो है एक साथ देख सकें, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, जूम आउट कर देता हूँ। अब यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट जो है वो आप लेके, स्क्रीनशॉट लेके और उसके अंदर आप अपनी देख सकते हैं बेसिक पेंशन। और आपको ये मैं प्रोवाइड भी करवा दूंगा, ये जो वास्तविक जो पीडीएफ है ये भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, ताकि आपको, क्योंकि Pensioner उनको छोटे अक्षर दिखते नहीं हैं, इसलिए मैं आपको ये प्रोवाइड भी करवा दूंगा ताकि आप इसमें आराम से देख सकें। और ये आपके सामने इस टेबल का फर्स्ट पेज है। इस फर्स्ट पेज में आप देखेंगे तो यहाँ पे जो क्वालिफाइंग सर्विस है ये 0.5 से ही दिखाया गया है। तो आप सोच रहे होंगे क्वालिफाइंग सर्विस जो है ये 0.5, 1, 1.5 इस तरह से भी होती है क्या? तो आपको बताना चाहूँगा कि जो Pensioner मेडिकल बेस के ऊपर पेंशन आते हैं या फिर इनवैलिड पेंशन आते हैं, ये उनके लिए यहाँ पे 15 साल तक का जो ये क्वालिफाइंग सर्विस दी गई है, 15 साल से पहले वाली, ये उन्हीं के लिए है। और बाकी जो Pensioner नॉर्मल Pensioner हैं उनके बाद उनके लिए 15 साल से बाद वाली जो टे, जो टेबल है ये दी गई है, ये आपको यहाँ पे दिखा दे। इसी टेबल के लास्ट में यहाँ पे जो गाइडलाइन दी गई है, इसी गाइडलाइन के अंदर ये बताया हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें बता रखा है कि जो बिलो 15 इयर्स क्वालिफाइंग सर्विस है ये डिसेबिलिटी Pensioner और इनवैलिड Pensioner हैं उनके लिए है। और इसके अलावा यहाँ पे ये भी बताया गया है कि जो Pensioner J C O and O R जो हैं उनकी पेंशन है जो 15 साल और उससे अबव जो है वो आप यहाँ पे इसमें टेबल के अंदर दिया गया है, नॉर्मल डिस्चार्ज जो हुए हैं उनके लिए। तो यहाँ पे आप बड़ी आसानी से ये देख सकते हैं। अब बात ये आती है कि आपने ये तो देख लिया है, आपने ये भी समझ लिया है कि आप अपनी बेसिक पेंशन किस तरह से पता कर सकें। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अब मैं आपको ये पीडीएफ भी बता देता हूँ कि आपको पीडीएफ कहाँ से और किस तरह से आपको मिलने वाली है। लेकिन पहले एक बार और आपका कन्फ्यूजन है ये आपका दूर कर देता हूँ मैं इसी टेबल के माध्यम से।
मेडिकल बेस वाले हैं, उनका एग्जांपल लेके थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न ना रहे। जैसे ही कोई मेडिकल बेस वाले हैं, सात साल की जिनकी सर्विस रही है और वे यहाँ पे आए हैं सूबेदार रैंक से, मान लीजिए कि वो आए हैं, तो यहाँ पे सूबेदार रैंक के अंदर आप यहाँ पे देखेंगे तो आगे की तरफ इस सात सात वाली लाइन के अंदर आप आगे बढ़ेंगे सात साल की क्वालिफाइंग सर्विस में, और इधर आप इसमें बढ़ेंगे तो इक्कीस हज़ार नौ सौ पिचहत्तर रुपये यहाँ पे बेसिक पेंशन है ये आपको नज़र आती है। तो इस तरीके से आप अपनी बेसिक पेंशन देख लें। और अब ये जो पीडीएफ जो है ये आपको डाउनलोड करने के लिए मैंने आपको एक सुविधा यहाँ पे प्रदान की, और ये जो सुविधा ये क्यूआर कोड की है, आप इस क्यूआर कोड को स्क्रीनशॉट ले लेवें, डाउनलोड कर लेवें और इस क्यूआर कोड को स्कैन करेंगे तो आपको ये पीडीएफ बड़ी आसानी से मिल जाएगी। इस क्यूआर कोड के अंदर मैंने पीडीएफ डाल दी है, बस आपको ये स्कैन करना है। स्कैन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा और यहाँ पे आपको वेबसाइट वाले पे क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ आपके सामने खुल जाएगी, बड़ी आसानी से आपको मिल जाएगी। इस टेबल को लेकर आपके मन में किसी भी तरह का प्रश्न हो, शंका हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। ये टेबल एक टेबल नहीं है, बल्कि ये OROP के तहत बहुत सारी टेबलें जारी की गई हैं। सारी टेबलें आपको उस पीडीएफ के अंदर आपको मिल जाएंगी। बहुत सारी टेबलें हैं। ये टेबल नंबर सेवन जो है ये मैंने आपको यहाँ पे समझाई है, जिसमें जेसीओ एंड OR के लिए यहाँ पे दी गई है, आपकी रिवाइज्ड पेंशन है ये बताई गई है। और यहाँ पे देखेंगे तो लगभग तैंतीस साल और उससे ऊपर तक की सर्विस जो है उसके लिए यहाँ पे ये कंप्लीट जो टेबल है ये जारी की गई है। और मुझे लगता है कि ये समझने के बाद में किसी भी तरह का आपके कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, लेकिन आपसे निवेदन है कि चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर देवें। जय हिंद, जय भारत।